नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर विजया कदम, आप सभी का स्वागत है, अब आज हम, आज का हमारा टॉपिक जो है, वो है सुर्य नमस्कार, अर्थात आप सभी लोग तो सुर्य नमस्कार करते ही होंगे, मुझे मालूम है आपको इसका इंपॉर्टन्स मालूम है, हाँ सुर्य नमस्कार के मंत्रों के बारे में हमारे रुगवेद में ये जुर्वेद में उसका हमें सोर्सिस मिल जाते है, कोई गरंथों में सवर कुरान, उपकुरान में इसका हमें संदर्व मिल जाता है, ये सुर्य नमस्कार कोई एक आसन नहीं है, तो आसन के शुर्णकला इसमें उसमें सांसों के साथ जुड़ा हुआ है सो प्रानायाम का भी अभ्यास होता है आसनों का भी अभ्यास होता है और वो हम बीज मंत्र के साथ कहते हैं तो उसका वाइदा हमें अध्यात्मिक लेवल तक ले जाता है ऐसे शारेरिक लेवल मानसिक लेवल अध्यात्मिक उन चाहिए तो यह पहली बात समझ लीजिए कि सुरे नमस्कार करने के लिए सबी लोग कर सकते हैं यहां कोई आट वर्ष के बाद में हम कौन भी मतलब जेंस हो लेडिस हो मेल फीमेल हो या लड़का हो लड़की हो कौन से भी उमर में हम कर सकते हैं कौन से भी रुतु में कर सकते हैं इसको रुतु का भी कोई बंदह नहीं हम कहां भी कर सकते हैं घर में कर सकते हैं टेरेस में कर सकते हैं बाहर भी कर सकते हैं जहां जहां हम इधर companion कोई भी नहीं है, यहां कोई भी कर सकता है, गरिब व्यक्ति भी कर सकता है, स्रीमंत व्यक्ति भी कर सकता है, यहां कोई भेदभाव नहीं है, और हम यहां सब कोई भी उसको जगह भी ज्यादा नहीं लगती, कोई apparatus या instrument उसके नहीं लगता, जस्त एक mat लगते हैं आपके उंचे ही जितनी होगी उतना ही आपको जगह लगते हैं यह सारे उसको प्रिप्रेशन कुछ करना नहीं आपको एक बार सिखाया सूरे नमस्कार कैसे करेंगे तो आप वो कर सकते हैं इतना इतना इजी है सूरे नमस्कार हम डेली कर सकते हैं इसलिए सूरे न कोई ना कोई तो लगेगा हम साथ हमें आज सुर्य नमस्कार के बेरिंशन्स में बताऊएंगी हमारी यहां अउंकर के पंतवरदिनी दी महाराज थे, उन्हों ने पहले ये सुर्य नमस्कार की प्रथा प्रचलित में आए उन्हें वह बहुत ही उसका प्रशार और प्रचार क जो आउंकर पद्धति का सूरे नमस्कार कहा जाता है वो 10 काउंट में किया जाता है अभी हम जो कर रहे हैं 12 काउंट के उसमें भी भारियेशन आ जाते हैं विन्यासायोग संस्ता हमें बहुत से वारियेशन उनसे में भी देती है तो सूरे नमस्कार मैंने भी एक सूरे नमस् के फाइदे क्या-क्या है उनके बारे में हम बताएंगे फाइदा तो बहुत है आप जानते हिया है शारेरिक लेवल भी हमको फाइदा मिलता है मानसिक लेवल भी मिलता है अध्यात्मिक परपस के लिए भी वह हमें फाइदे मन रहता है शारेरिक लेवल के सर पर हम देखेंग और तो हमारे सबी मसल्स का इसमें नवाए पर हो blessed flexibility के लिए लचिलापन भी उससे बढ़ जाता है तो आपकी जो movement है joint movement होगी या कौन सा भी आप काम करेंगे दिन में तो उसमें लचिलापन आने के वदर से flexibility जादा से जादा बढ़ जाएंगे और strengthening purpose, a toning of the muscles आपको develop हो जाएगा उससे भी आपको जादा से जादा फायदा मिलेगा और जो हड़िया रहती है musculoskeletal system में जब हम सुर्य नमस्कार सुबह और शाम को कर सकते हैं सुरज की रोशनी के सामने पूर्वदिशा की और हमारा मुख करके हम ये सुर्य नमस्कार कर सकते हैं प्रखरतेश सुर्य की सुर्य की रोशनी नहीं करेंगे लेकिन सुर्य दोय जहां सुर्य उपता है सुर्य दोय होता है वहां हम ये करेंगे उसका फायदा हमें बहुत ज्यादा से ज्यादा मिलेगा क्योंकि विटामिन D का सोर्स जो नाचरल सोर्स है वो हमारे सुरज को किरणोर से मिलता है, रोश्नी से मिलता है जो vitamin D हमारे हड़ीयों को मजबूत करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फाइधे बंद रहते है vitamin D कीकिया करता है, přेंकिक क्या करता है सांस लेते हैं, सांस छोडते हैं, कभी-कभी हम कुम्भक, यानि कि सांस रोक के भी लेते हैं, ये सुर्य नमस्कार में हम अभ्यास करने में सिखेंगे कि कैसे हम रोकेंगे, कुम्भक कहा करेंगे, उससे क्या होगा, वो हमारी रेस्पारिटर सिस्टेम में जो लंग्स है, उस oxygenated blood की capacity each and every cell को oxygen और nutrients का वो पहुचाने का मदद करेगी तो आपको activity, freshness, alertness यह अलग से फायदे मिल जाएंगी और respiratory system का और भी एक काम है जो हम rage up करते हैं तो हम carbon dioxide बाहर निकालते हैं जो toxins है अधर toxins है, अधर विशारी द्रव्वे जो है जो जहरी ले रहते हैं जो हम सांस के बाहर छोड़ जाते हैं तो हमें respiratory use का भी इधर हमें इसका फायदा मिलता है तो हम respiratory system की तो lung capacity बढ़ जाती है उसकी vital capacity बढ़ जाती है अभी जो pandemic चल रहा है कोरोना के समय हमारे lungs पे अफेक्ट होता है तो lungs की immunity बढ़ाने के लिए सुरिनमस का बहुत फायदे मन होता है तो हम उसका फायदा उठाएंगे फिर आगया आएंगे तो central nervous system में भी उसका आसर है क्योंकि हमारा spinal cord हमारे जो रीड के हड़ी है उसमें जो spinal cord जाता है वहां उसको stimulation मिल जाता है उसका लचिलापन बढ़ जाता है सो stress कम करने के लिए central nervous system है autonomous nervous system है peripheral nervous system है सभी nervous system में इसकी action है तो हम का राम जो मज्जा है वह शान्थ हो जाता है जो nervous system है distress होती है मतलब कि तान तनाव भी कम हो जाता है हमारे concentration लगा रहता है हमारा जो कौन सा हम आसन करने माले हम उसके साथ में हम वह प्रानायम भी जोड़ देते हैं वह concentration बढ़ जाता है तो concentration बढ़ जाने से हमारी एक कागरता बढ़ जाती है तो हम de-stress हो जाते है तो यह भी एक बहुत सा फाइदा है उसका then CVS cardiovascular system तो उसका एक टर्प का मसाज हो जाता है हार्ट का हां एक pumping जो एक rhythmic क्योंकि हमारी जो हम respiratory system से जो blood आता है oxygenated blood वह हार्ट को दे जाता है तो वह हार्ट सभी हमारे शरील में फैल जा देता है तो एक pumping जो एक rhythmic massage मिलता है हार्ट को distress भी हो जाता है rhythmic action मिल जाती है तो उसका काम भी अच्छे से हो जाता है देन आगे जाएंगे हम digestive system digestive system में तो बहुत उसका अच्छा लाब मिल जाता है ऐसे रिचल सिच भी पाये गए है कि जिनको constipation है बद्ध कोश्च रता हमारे अंदर जो इंद्रिये रहते है जो हमारे अंतस्रावी गरंती होंगे या कोई पाचन तंत्र में पाचन रस बढ़ाने के लिए जो भी इंद्रिये है उसका कारेक्षमता बढ़ाता है क्योंकि दाब और stretching हमारे पेट पे उपर आ जाता है तो उससे भी digestion improve होने में और हमें भाँद बहुत फादेमंद रहता है लोगे देन आगे आएंगी हम एंडो क्राइन सिस्टेमन थे अंतस्रावी गरंथी मैंने बोला पेट के अंदर अडरीनल ग्लांटस है पांक्र तो थाइरड ग्रंथी में एक बार दाब आता है, एक बार तान आता है, मतलब एक बार प्रेशर आता है, एक बार स्ट्रेचिम होता है, तो यहां हमारी गले के आगे थाइरड ग्रंथी है, और थाइरड ग्रंथी में जादा से जादा उसका असर दिखाई देता है, उसके बाज़े से क्या होता है, थायरणग्रंथी का हमारा काम क्या है? Metabolism Rate, मतलब कि Basal Metabolic Rate जो है हमारा, वो मेंटेन करने में हमें थायरणग्रंथी का बहुत बहुत फाइदा था जो कि मोटापा हो या वेट कम हो वेट बडाना हो तो भी हमें thyroid gland का इधर बहुत बहुत फाइदा मिलता है जो कि हार्मोन स्त्रवते है thyroid gland से वो हमें हमारा BMR मेंटेन करने में मदद करते हैं So, endocrine system में भी उसका आसर है क्योंकि हम इधर pressure और stretching कर देते हैं जो आसर में कुछ बंद भी बन जाते है तो उसका भी हमें इसका फाइदा मिल जाता है हाँ परवतासन हम करते तो यहां जालंधर बंध लगता है तो उसके action हमारे thyroid gland पे भी है So, endocrine purpose भी आपको इसका फाइदा होगा जो मोटा पाव यानि वेट कम करने के लिए भी यह फाइदे मन रहता है और अब हम आगे जाएंगे detoxification detoxification means sex dietary system जहने मैंने पीछे भी कहा आपको कि respiratory system में carbon dioxide other toxins भी पाहर निकालती है बॉड़ी वैसे ही हमें sweating भी हो जाता है detoxification skin का तो देखा so glowing of the skin भी हमको मिलेगा इधर skin glow होगा toxins निकल जाएगा तो अंदर उन्हीं हमें cleansing मिलेगा detoxification होगा तो skin हमें अच्छी मिलेगा अब हम practical में जाएंगे practical session में एक बात है कि साउधानिया बहुत यह हमाइने रखती है कि कौन नहीं कर सकता है जिनको heart का major problem है high BP है वो भी नहीं कर सकते किसी का हरनिया है पेट में तो भी नहीं कर सकते या किनी को frozen shoulder है क्योंकि heart shoulder के उपर हमारे body का weight आता है तो frozen shoulder जिनको है वो भी ना करें जिनको कमर दर्द है पीट का बहुत stiffness है या दर्द है वो भी ना करें यह जानकरी हमें लेनी चाहिए और महिलाओं में खास करके periods में ना करें गर्भावस्ता में ना करें यह भी हमें जरूरी याद रखना चाहिए तो हम अब practical session अब्स राद कर दो हमें यह जरूरी व।